अभी हम आपको लेकर आए हैं बृतेन के नौर्थ टाइनी शाइट शहर के 1225 रेस्टोरेंट में और अभी आपको यहाँ पर दिख रही है सोफे के अंदर पल्टी हुई एक महिला जिसका नाम लिंडसे क्लार्क है दरसल लिंडसे अपनी दोस्त जूली जैक्सन का 47 जन्म दिन मनाने के लिए इस रेस्टोरेंट में मौझूद थी इस पार्टी के दोरान सोफे के अंदर गिरे हुए जैकेट को उठाने के लिए लिंडसे यहाँ पर पलट गई इस पूरी घटना का वीडियो शेर किया है लिंडसे की दोस्त और बर्थडेगल जूली जैक्सन ने अपने फेस्बुक पेज पर जो कि अभी सोशल मीडिया पर हड जगा बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है तो अभी आप देखते रहिए यह वाइरल वीडियो कि आपको बताया था कि इस वीडियो को शेर किया है लिंडसे की दोस्त और पार्टी की बर्थडेगल जूली जैक्सन ने तो आखिर यह सब कैसे हुआ और उनके दोस्त लिंडसे की यह हालत कैसे हुई इस पर बात करते हुए जूली जैक्सन ने मीडिया को बताया कि दरसल उस दिन मेरा 47 वा जन्मदिन था और मैं अपना जन्मदिन मनाने के लिए दोस्तों के साथ उस रेस्टोरेंट में गई हुई थी वहाँ पर हम लोग सभी तरह की ड्रिंक्स भी रहे थे लेकिन हमने सबसे ज्यादा एक इटेलियन वाइट वाइन पी जिसका नाम प्रोसेको है इस दोरान मेरी जैकेट सोफे के अंदर गिर गई जिसे निकालने के लिए लिंडिसे नीचे चुकी और तब ही वो पलट गई और सोफे में फस गई वो कुल मिलाकर दस मिनट तक फसी रही घटा के दोरान लिंडिसे को इस अजीब और गरीब हालत में सोफे के अंदर फसे देख वहाँ उनके दोस्त जोड़ जोड़ से ठहा के मार कर बस हसे जा रहे थे और साथी इस घटना को कैमरे में रिकॉर्ड कर रहे थे फिर लिंडिसे को इस हालत से निकालने के लिए उन्होंने रेस्टोरेंट के करमचारियों को बुलाया जिन्होंने काफी मशकत के बाद उनकी दोस्त को सोफे से निकालने में मदद की काफी लंबे संगर्श के बाद अंतता रेस्टोरेंट के करमचारियों ने लिंडिसे के पैर पकड़कर उन्हें बाहर निकाल दिया हाला कि लिंडिसे को इस दोरान पैरों पे हलकी खरोचे भी आ गई मगर अंतु में उन्हें उस मुश्किल शण से सही सलामत बाहर निकाल लिया गया जूले ने अपनी दोस्त लिंडिसे की इस स्थितीक से सही सलामत निकलने के लिए उन्हों रेस्टोरेंट के करमचानियों की जमकर तारिफ की और उनका शुक्रियादा किया बाके आप क्या कहना चाहेंगे इस घटना के ऊपर लिख कर हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताए पंजाब किस्टी टीवी के लिए हिमानशु की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद